नमस्कान यूज़ेट इन इंडिया पर आप सभी का स्वागत नमबर वन चैनल का नमबर वन शो साज़िश देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ मौनेका ठाकॉर साज़िश में आज आपको दिखाएंगे गाजा की गलियों में चल रहे युद्ध की सबसे नई तस्वीरे इस्रेल के ग्राउंड अपरेशन को रोकने के लिए हमास ने अपना सीक्रेट हतियार चलाना शुरू कर दिया है ये इतना सटीक है कि एकी हमले में इस्रेल के कई टैंक दम तोड़ चुके हैं हमास के इस वीडियो ने देल अवीब से लेकर वशिंटन बीसी तक हर कम्प मचा दिया है दो मिनट के वीडियो ने इस्रेल को चुकनना कर दिया है इसके हर एक सेकंड में इतनी आग है कि गाजा के युद का सबसे खतरनाप चहरा सामने आ गया है इस्रेल में माना जा रहा है कि अगर हमास के इस खतरे से नहीं निप्टा तो घाजा में उसे हार का सामना करना पड़ सकता है बहुत से हमले हो रहें बहुत से धमाके हो रहें इस्रेल के टैंकों और बखतरबंद गाड़ियों को हमास चुन चुन कर मार रहा है हमास ने क्या दिखाया? इस्रेल ने क्या छुपाया? कौन घाजा में एक्स्पूज हो गया? इसकी फायर पावर में दम है और किसने 24 गंटे के अंगर कौन सा बड़ा दावा दिया है? दो मिनट के अंगारों से भरे इस वीडियो में सब कुछ पैक है आग बहुत ज़्यादा है कौन कितनी लाशें गिरा रहा है? आप जानकर चौंक जाएंगे इस वीडियो को आप डिकोड करते हैं एक एक सेकंड बहुत ध्यान से बहुत भौर से देखिएगा ये है गाजा में चल रहे ग्राउंड ओपरेशन को लेकर हमास का सबसे नया वीडियो है जिसमें शुरुवात से पहला धमा का कम्प्यूटर जेनरेटर ग्राफिक से दिखाया क्या इसके बाद आती है वो तज़वीरें जिसमें हमास के हमले की बड़ी शुरुवात होती है खंडर बन जोके गाजा की एक इमारत से दिखाई देता है इस्रेल का मरकावा टैंक हमास मोचा समालता है और फिर चुप कर फायर करता है या सीन रॉकेट रॉकेट फायर करते हमास का ये दस्तार दूसरे कोने पर भादते हुए पहुँचता है एक टूटे हुए दर्वासी के बाहर रॉकेट ताना जाता है और फिर वहां खड़े इस्रेल के एक टैंक पर या सीन एंटी टैंक रॉकेट दाख दिया जाता है तीसरा हमला भी आड से किया जाता है टार्गेट पर इजरेल का टैंक है और हमला भी आसीन रॉकेट से किया जाता है कुछी दिनों के अंदर हमास का ये रॉकेट पूरी दुनिया में चेर्चा का मुद्दा बन गया है चौथा हमला सड़क के पास खड़ी एक नेमर बखतर बंद गाड़ी पर किया जाता है इसके नो सैनिक बैठते हैं इसलिए नुकसान का अंदाजा लगाई पांचवें हमले के लिए हमास का अंटी टैंक दस्ता फिर गली में आता है इसके गली के एक मोहाने पर खड़े इसरेयल के मरकावा टैंक को या सीन रॉकेट से टार्गेट दिया जाता है निशाना सठीक लगता है हमलावर स्कॉर्ट धिर छुप जाता है यही होता है गोरिल्ला युद छटे हमले के लिए फेर या सीन रॉकेट से निशाना साधा जाता है रोड की दूसरी तरफ एक परकावा टैंक खड़ा है और फिर धमाका एक दूसरे कैमरे से रेकॉर्ड किया जाता है साथवा टैंक बहुत ही खतरनाक है हमास का एंटी टैंक दस्ताफ धेर से नेमर बखतरबंद गाड़ी से टार्गेट करता है दूसरी सिर्फ 20 से 25 मीटर ऐसे हमले इस्रेयल को बहुत गहरे जख्म दे रहे है हमास छुपकर हमला कर रहा है और इस्रेयल के पास इसे काउंटर करने के लिए घाजा में और गहरा जाने के अलावा कोई रास्ता नहीं आजवा हमला एक बॉल्डूसर पर होता है ये हैं इस्रेयल का बखतरबंद बॉल्डूसर बी-9 हमास इस पर रॉकेट से वार नहीं करता बलकि इस पर पेट्रोल डाल कर आग लगा देता है अभी तक के युद में हमास का दावा है कि उसने इस्रेयल के 60 से जादा टैंक और बखतरबंद गाड़ियों को तबाह कर दिया है इस्रेयल ने भी कई हमलों की पुष्टी किये ऐसे में सवाल है कि का घाजा में चल रहा गोरिला युद इस्रेयल पर भारी पढ़ने वाला है इस्रेयल के रक्षा मंत्री के मताबक हमास की बड़ी हार शुरू हो चुकी और अभी तक इस्रेयल ने हमास के बारक कमांडर मार गिराएं और अभी उसकी लिस्ट में अगला नाम सेन्वार का है जसे इस्रेयल सार तक्तुबा को हुए हमलेका मास्टर मांडर मांडर जस्रेयल हम! המסגרות האלה הולכות ומתकרסמות, הולכות ומתפרקות כתוצאה מהפעולה הנחושה של לוחמי צהל אני יכול לומר לכם ששני-מאסר מפקדי גדודים של ארגון הטרור חמאס כבר חוסלו והיד עוד נטויה, אנחנו נגיע לכולם, לשרשר את הפיקוד ולמחבלים שבשטח लेकिन इस्रेयल के पास अभी तक अपनी काम्याबी दिखाने के नाम पर सिर्फ गाज़ा पर हवाई, मंबारी के अलावा कुछ नहीं जबकि हमास जो वीडियो जारी कर रहा है उसमें इस्रेयल के टैंक फटते हुए साफ नजर आ रहे है इन सब हमलों में हमास का यासीन रॉकेट इस्रेयल के लिए बहुत बड़ा खलनायक बन कर उपरा है यासीन रॉकेट कैसा होता है, इसे समझने की कोशिश करते है ये रॉकेट एक तरह से RPG यानि की रॉकेट प्रपिल्ड ग्रेनिट का जादा खतरनाक वर्जन है जादा डेंजरस है और ये है यासीन 105 रॉकेट जो कि रॉश्या के भी PG-7 VR की नकल कहा जाता है यानि की उससे भी जादा खतरनाक कहा जाता है इसे लेकिन इस रॉकेट की खासियत क्या है इस रॉकेट में 2-stage warhead लगे होते हैं यानि की इसमें 2 जगाए विसफोटक होते हैं एक यहां एक यहां अब समझे ये क्या काम करते हैं इन्हें सबसे पहले तो आप ये जाने की tandem वर्जन कहा जाता है यानि कि एक विस्फोर्टक इसमें आगे लगा होता है ठीक इस जगा पे वही दूसरा विस्फोर्टक पीछे की तरफ 105 mm की दारे में होता है और टैंक में जो explosive reactive armor यानि कि एरा जो कवच होता है पहला जो विस्फोर्टक यहां लगा होता है उसे भेदने का काम करता है जिसके पाद 105 mm वाला warhead बड़ा blast करता है और फिर तहस नहस तबाही ला देता है और यह किसी भी टैंक की बक्तर को आसानी से भेज सकता है एक बार यह warhead टैंक में घुसता है तो समझ लीजिए कि अंदर जो भी होगा वो जल जाएगा उसके चित्रे उड़ जाएंगे उसके बचन स्वरंगों का इस्तैमाल हो रहा है हमास के एंटी टैंक दस्ते सुरंगों से निकल कर इजरेल के टैंकों पर विस्फोटक लगा करने लगे है यह बात इजरेल को बहुत परशान कर रही है ऐसे ही एक वीडियो में हमास का एंटी टैंक दस्ता इसरेल के एक मरकावा टैंक पर विस्फोटक लगा कर आ जाता है पहले उसमें धमाका करता है इसके बाद पास्ट में खड़े एक दूसरे मरकावा टैंक पर या सीन रॉकेट से अटाक किया जाता है दोनों ही हमले टैंक पर अच्छूक निशाना साबित होते हैं हमास अब कम्प्यूटर ग्राफिक से बनाए गए वीडियो में ये दिखाने की कोशिश कर रहा है कि इसरेल की टैंक पर कैसे विस्फोटक चिपकाया जाता है इसे आप हमास का एंटी टैंक वारफियर ट्यूटूरियल भी कह सकते हैं जिसमें रॉकेट या मिसाइल का इस्तिमाल नहीं होता बस टैंक पर जाकर विस्फोटक लगा देना होता है इस वक्त इसरेल की सेना घासा के अंदर एक एक इंच को साफ करके आगे बढ़ना चाती है ताकि हमास के किसी भी खत्रे से निप्टा जा सके गोरिल्ला युद में इसरेल को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है और ये बात ग्राउंड ओपरेशन के शुरुवाती जटकों से साफ हो जुकी है इसरेल के टैंकों पर इस वक्त अलग से जाली वाला कवच लगाया जा रहा है ताकि टॉप एंगल अटैक से मरकावा को बचाया जा सके इसरेल का ग्राउंड ओपरेशन अभी उत्तरी गाजा में चल रहा है इसरेल की सेना एक-एक कोने को तलाश रही है क्योंकि कहां पर सुरंग होगे और कहां से हमास का अगला हमला होगा इसकी उसे बनक तक नहीं लगती और हमला हो जाता है जब कि इसरेल कादावा है कहमास के काई कमान्डरों की कबर खोड़ी जाजुकी हमास के नए नए वीडियो आ रहे है जिसमें गली मुहलों से युद्ध दिखाया जा रहा है हर जगा यासीन रॉकेट ही हमास का सबसे सथी खतियार थाबित हो रहा है इस वीडियो में भी हमास के अंटी टैंक दस्ते अचानक सामने आते है और हंडर बन चुकी इमारतों से इस्रेयली टार्गेट पर यासीन रॉकेट दाख देते है इस रॉकेट को हमास ने अब अपनी जरूरत के मुताबिक तयार कर लिया है और वो इस्राइल के टैंकों और बकतर बंद गाडियों पर इससे हमला कर रहा है इस्राइल टैंकों के खिलाफ ये काफी कारगर माना जाता है अब सुचिए कि इस्राइल तो पहले ही अपने advanced armaments के लिए जाना जाता है और इस्राइल सबसे जादा अपनी सेना की सुरक्षा के में खर्च करता है अब इस्राइल के टैंक्स को भी अगर ये भेद पारा है उसके कवच को भी अगर भेद पारा है तो समझे ये कितना जादा डेंजरस है इसकी मारक्षमता कितनी जादा है दुनिया भर में ये किसी भी सेना या फिर मिलीजिया का सबसे खतरनाक हतियार माना जाता है क्योंकि ये किसी भी anti-tank missile के मुकाबले सस्ता होता है लेकिन तबाही उतनी ही जादा मचाता है आप समझे कि जैवलिन जैसी missile जो कि करोडों के निर्माण के बाद बनती है ये महज कुछ dollars में ही बनकर तयार हो जाता है यानि कि सस्ता भी है तिकाऊ भी है और सबसे बड़ी बात खतरनाक यानि डेंजरस भी है यासीन रॉकेट का नाम हमास को कायम करने वाले शेख एमद यासीन पर रखा गया है 2004 में इसरेल ने एक हमले में शेख एमद यासीन को मार डाला था लेकिन अब इस रॉकेट को अपना सबसे बड़ा हथियार बना चुके हमास ने एंटी टैंक दस्तों में इसकी सप्लाई तेज कर दी है यही वज़ा है कि घाजा का गोरिला युद शुरवात के साथ ही बहुत ही खतरनाक स्टेज में पहुँच चुका है इसरेल की लगातार बंबारी के बीच हमास के पास इस सुवक्त सडकों पर लड़ने के लिए इस से बेतर हथियार नहीं है यह बात इसरेल भी जानता है और उसके सामने इस रॉकेट का दोड निकालना बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है